Hello Everyone, मैं हूँ Rupali and once again welcome back to Roopali's Kitchen. तो फ्रेंड्स, आज आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ स्पेशल वाले इंदौरी पोहे की रेसिपी। तो बहुत ही आसान है इसे बनाना और बहुत ही diat plan में भी आप इसे शामिल कर सकते हैं, क्योंकि ये पोहे जो बनते हैं वो स्टीम से बनते हैं। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ मैंने लिए हैं दो कप, ढाई कप के करीब पोहे, जो मोटे वाले पोहे आते हैं वो वाले पोहे मैंने यहाँ पे यूज़ किए हैं। इसमें थोड़े मोटे वाले पोहे ही लगते हैं। तो सबसे पहले पानी डाल के अच्छे से इसको धो लेंगे हम पोहों को, क्योंकि पोहे में अगर कोई गंदगी होगी तो धोने से वो सारी गंदगी निकल जाएगी और मोस्टली पोहे में रहते हैं। और थोड़े बहुत ख़राब पोहे के टुकड़े अगर उसमें हो तो वो भी आप निकाल लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं पोहे को धो लेती हूँ और पोहे को धोने के बाद में हमें इसका पानी पूरा निथार लेना है, मतलब इसको निचोड़ लेना है, पानी को स्ट्रेन कर लूँगी मैं इसको पानी को अच्छे से। और पोहे जो हैं उसमें थोड़ा सा पानी हम डाल के रखेंगे, जब हम इसको ढक के रखेंगे 10 से 20 मिनट के लिए। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा पानी इसमें डाल दिया है ताकि हमारे पोहे जो हैं वो ड्राई ना रहें। तो अब मैं यहाँ पे इस पोहे में डाल रही हूँ नमक। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं। अभी तड़के में भी नमक डलेगा थोड़ा सा, तो यहाँ पे एक ही चम्मच डाला है। और एक चम्मच, छोटा चम्मच के करीब मैंने यहाँ पे डाली शक्कर। आप चाहो तो शक्कर को स्किप भी कर सकते हो। और यहाँ पे डालिए थोड़ी सी हल्दी। अब जेंटल हाथों से, मतलब धीरे धीरे हम अपने चम्मच से या हाथों से पोहे को हल्दी, नमक और, और जो शक्कर हमने डाली है उसको मिक्स कर लेंगे। और ध्यान रहे यहाँ पे हमें जेंटल हाथों से करना है ताकि हमारे पोहे टूटे ना। अगर टूट गए तो फिर देखने में अच्छे नहीं लगेंगे। तो यहाँ पे मेरे पोहे जो वो मैरिनेट हो चुके हैं, <laughs> आप इसे मैरिनेशन भी कह सकते हैं। तब मैं यहाँ पे इसे ढक के रख दिया है 10 से 20 मिनट के लिए। आप मैक्सिमम उसे रख दीजिएगा और जितना मतलब आधा घंटा भी रख सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले एक कढ़ाई में लिया है ऑयल और थोड़े से ऑयल में मैंने यहाँ पे डाली थोड़े से मूंगफली के दाने। इनको मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। तो यहाँ पे मेरे मूंगफली के दाने अच्छे से फ्राई हो गए हैं। ये सब हम, ये तो अभी हमारी तैयारी हो गई है डेकोरेशन के लिए, मैंने मूंगफली के दाने तले। अब हम बना रहे हैं इसका तड़का। तो यहाँ पे मैं कर रही हूँ तड़के की तैयारी। उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है जीरा, सौंफ एक चम्मच लिया है सब कुछ, और खड़ा धनिया जो होता है वो, तेज़पत्ता और सरसों के दाने एक चम्मच, ये सभी लिया है। इन सभी को मैं ऑयल में डाल दूँगी। यहाँ पे मैंने एक पली, एक बड़ी पली और दो छोटी पली के करीब ऑयल लिया है, मतलब एक बड़ी पली ऑयल लिया है। और बहुत ज़्यादा तेल की इसमें ज़रूरत नहीं पड़ती है, बहुत ही कम तेल में ये हमारे पोहे जो वो टेस्टी और बढ़िया बन के तैयार हो जाते हैं। तो यहाँ पे वो फ्राई हो गए थे, तो अब मैंने डाल दिए थोड़े से कड़ी पत्ते, 5-6 लीव्स मैंने कड़ी पत्ते के डाल दिए और डाल रही हूँ यहाँ पे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। तो इन सबको अच्छे से डाल देंगे इसमें। और यहाँ पे लिए मैंने थोड़ी सी मटर, ये फ्रोज़न वाली मटर है और अगर फ्रेश मटर तो अभी आई नहीं रही है तो यही मटर यूज़ करनी पड़ती है। वैसे फ्रेश मटर भी डालो तो वो भी ज़्यादा अच्छे लगते हैं, पर कोई बात नहीं, अभी इसी से काम चलाएंगे। तो इन सबको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे मैंने इसी तड़के में डाला है थोड़ा सा धनिया। तो धनिया भी, धनिए का भी स्वाद मतलब अच्छा आता है थोड़ा सा फ्राई हो जाने के बाद में, आप कभी ट्राई करके देखना है। तो अब मैंने यहाँ पे डाला है हींग और अब डाल रही हूँ आधे चम्मच के करीब हल्दी। और हल्दी हमने पोहे में भी डाली है, ध्यान रखिएगा, है ना, ज़्यादा ना हो जाए कहीं। तो अभी मैंने इसमें आधा चम्मच के करीब जो है नमक डाल दिया था। तो वो सब डालने के बाद में इसको फ्राई कर लेंगे और इस तड़के को अब हमने जो पोहे अपने भिगा के रखे हुए थे, इस पूरे तड़के को हम अपने पोहे में डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने सारा तड़का जो है वो ऑयल वगैरह सारा निकाल के इसमें डाल देंगे। अगर हल्दी अगर इस वक्त आपको थोड़ी सी कम लगे तो इसी स्टेज पर डाल दीजिएगा हल्दी आपको, क्योंकि बाद में हमें मौका नहीं मिलेगा। तो अब मैं ये तड़का डालने के बाद में पोहे को अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। धीरे धीरे पहले मैंने पली से किया, फिर मुझे जमा नहीं, फिर मैंने अपने हाथों से ही किया, हाथों का जादू, मैजिक। तो यहाँ पे मैंने हाथों से पोहे को ऊपर नीचे करके पूरे तड़के को अच्छे से पोहे में हमें मिक्स कर लेना है और ध्यान रखना है धीमे धीमे करना है ताकि हमारे पोहे जो है वो टूटे ना। और इसीलिए हमने यहाँ पे मोटे वाले पोहे यूज़ किए हैं। अगर पतले वाले पोहे यूज़ करते तो पक्का वो टूट जाते और वो बिल्कुल अच्छे नहीं लगते। तो यहाँ पे हमारे तड़के वाले पोहे जो है वो तैयार है। अब देख लेते हैं, यहाँ पे मैंने एक भगोने में स्टीम करने के लिए पानी रखा हुआ था और उसके ऊपर ये जो प्लेट रखी है मैंने, थाली रखी है, इसको मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया था। और हमने जो अपने तड़के वाले पोहे तैयार करके रखे हुए हैं उनको मैं इसमें डाल दूँगी। और बीच में आप देख सकते हैं मैंने गैप किया हुआ है। ये गैप इसलिए किया हुआ है ताकि जो स्टीम निकलेगी बीच में से निकलेगी तो हमारे पोहे जो है वो बहुत अच्छे से तैयार हो जाएंगे, स्टीम हो जाएंगे सॉरी। तो अब मैंने ऊपर से डाल दिया है इसमें हरा धनिया और बस अब इसे ढक के 10 से 10 मिनट के लिए मैंने इसको स्टीम करने के लिए रख दिया था। तो ये देखिए हमारे बढ़िया से पोहे स्टीम होके तैयार हो गए हैं और यहाँ पे जो है हमें बहुत ही कम ऑयल में हमारे स्टीम वाले पोहे यानी इंदौरी पोहे बनके तैयार हो गए। मेरे जहाँ रहती हूँ ग्वालियर में और indore में ये पोहे बहुत ही फेमस है और बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो चलिए अब बिल्कुल streetstyle में इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने पोहे ले लिया, अब डालें इसमें ऊपर से थोड़ी सी हरी मिर्च, अगर आप तीखा नहीं खाते हो तो इसको स्किप कर दीजिए। हरा धनिया डाला है और जो हमने मूंगफली के दाने तल के रखे हुए थे उसको इसके ऊपर डाल दिया है। तो बस ये देखिए अब थोड़ा सा प्याज इसमें हम, क्योंकि हम यहाँ पे हम तड़के में यूज़ नहीं करते, इस वाले पोहे में ऊपर से ही प्याज डाला जाता है कच्चा। बस अब थोड़ा सा नींबू डाल देंगे और हमारे बढ़िया से पोहे बनके तैयार हो गए हैं। थोड़ा सा चाट मसाला मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ। तो आप चाहो तो इसमें पोहे मसाला भी बना सकते हैं, लेकिन पोहे मसाले में भी यही होता है जो सब कुछ चाट मसाले में होता है, तो मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, चाट मसाला डाल लीजिए। अब यहाँ पे हम डाल रहे हैं अपने आ, क्या बोलते हैं इसको, सेव, ऊपर से रतलामी सेव। इंदौरी पोहे में रतलामी सेव के बिना तो अधूरे होते हैं। और पोहे के साथ में उसके यार आ रहे हैं जो कि है जलेबी और गर्मा गर्म चाय। तो ये रहा मेरा सुबह का नाश्ता, बढ़िया से इंदौरी पोहे, वो भी डिलीशियस, बहुत ही बेहतरीन और फटाफट से बन जाने वाले और बहुत ही कम ऑयल में। डाइट प्लान में भी इसे शामिल कर सकते हैं। तो अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलती हूँ ऐसी डिलीशियस रेसिपी के साथ में अगली। Bye bye.